चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाईए और हार एक नियूस सबसे पहले पाईए बॉलिवुट के दबंग सुपरस्टार सलमान खान और देशी गल के नाम से मसूर पिर्यंका चोपड़ा एक बार फिट से बड़े परदे पर दर्सकों का भरपूर मोरंजन करने वाले हैं जी हां लगबग दो साल के बाद पिर्यंका चोपड़ा ने सलमान खान की बिग बज़र्ट फिल्म भारत से बॉलिवुड में बापसी करने को बिल्कुल तयार हैं आपको बता दे कि काफी लंबे समय से पिर्यंका चोपड़ा सलमान खान की भारत में काम करने के लिए खबर आ रहे थी जिसे आप पूरी तरीके से कनफर्म कर दिया गया है आपको बता दे कि भारत को डिरेक्ट करेंगे अली अवास जफर अली अवास जफर ने पिछले दिनों सलमान खान के साथ एक था टाइगर जैसी सूपर हिट फिल्म बॉक्स आफिस पर दिया है बताया जा रहा है कि अली अवास जफर ने कभी सोच विचार के बाद ही प्रियंका को फिल्म भारत में लेने का फैशला किया है और प्रियंका चोपडा ने फिल्म भारत के लिए अपनी हाँ भी भर दिया है यानि कि प्रियंका चोपड़ा अब भारत से एक वार फिर से बॉलिवुड इंडस्टी में कमबैक करने को बिल्कुल तेयार है आपको बता दे कि दोनों कलाकार सल्मान खान और प्रियंका चोपड़ा करीब 10 सालों के बाद एक साथ बड़े परदे पर नज़र आने वाले हैं आप देखना ये है कि सल्मान खान का भारत बॉक्स ओफिस पर क्या इतिहास रश्ती है आपको बता दे कि मुझसे साधी करियोगी में सल्मान खान और प्रियंका चोपड़ा का जोड़दार रोमांस दर्सकों को काफी जादा पसंद आया था उसके बाद सलामे इसक और गॉड तुसी ग्रीड जैसी फिल्में दोनों ने बॉक्स ओफिस पर ताबर तोड़ कमाई करके इंडस्टी में हलचल मचाई थी